आज हम बात करेंगे दिम्लाइन क्रीम के बारे में दिम्लाइन क्रीम के बहुत सारे फायदे हैं इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है अगर इसे सही तरीके से इसनमाल किया जाए तो इस पर मैं एक शौड वीडियो बनाया था जिस पर काफी सारे लोगों ने खुरी किया क्या हम इसे अन्डराइज में यूज़ कर सकते हैं उससारे सवालों पर जवाब मैं इस विडियो में दोंगी साथी हम यह भी डिस्कस करेंगे इसके वेनिफित्स क्या है कि लुगों कुष प्रिप्रिशल का यह करना चाहिए दिम्लाइन क्रीम कर दो यूज़ कर सकते हैं क जी पिग्मेंटेशन को लाइट करने के लिए जाता है इसका मॉलिकुलर साइज बहुत चोटा होता है जो स्की में दिप पेनेट्रेट होता है को रिडियूस करने में हलप करता है अब इसे पोस्ट इंपलामेटरी हाप पिश्ट आकने सब्सक्राइब के लिए यूज़ कर सकते हैं अनिवन स्कीन टोन के लिए यूज़ कर सकते हैं एच्पाइब अंडर राम्स डाक नेक डाक नीज अल्बोव और हैंड के लिए अगर आपके फेस में अक्टिव एकने है थान यू शूड़ आवइड प्रॉड दिस क्रेम क्योंकि एक्टिव एकने में इंफ्लामेशन होता है एंड गलाईक ऑलिक ऐसे इंफ्लामेशन को और जादा बढ़ा सकता है जिससे सकेंट रेड अन इर्टेट हो सकती है बीच चै इसे दो तरीके से यूज कर सकते हैं फर्स्ट आप इसे डेली यूज कर सकते हैं अगर आपने अल्रेडी आक्टिव इन यूज किया है या आप सिर्फ इसे अफेक्टिट एरियाज में यूज करना चाहिए सेकेंड इसके पहले अगर आपने कभी आक्टिव इन यूज नहीं किया है इसे आप थ्राइस अविक यूज कर सकते हैं या आप इसे अल्टरेडी यूज कर सकते हैं यह सबसे कॉमन साइड एफेक्ट्स है ग्लाइकॉलिक एसिट कंटेनिंग प्रोडक्स में ग्लाइकॉलिक एसिट स्कीन को एक्सफॉलियेट करता है और कंटिनियूस एक्सफॉलियेशन की वज़े से अगर आपको कोई बर्नेंग एचिंग नहीं है तो यूज कर देखने के पहले पैच टेस्ट के लिए बिए पैच टेस्ट के लिए इसका स्मॉल अमाउंट लेकर बैक अप्लाइब करना है एंड़ वेट करना है त्यू तो फाइब मिनुट्स अगर आपको कोई बर्निंग इचिंग रेजनेस नहीं है इस बार इस लिए अपलाई और बहुत ज़रूरी है अपको हर एक गंदे के बाद संस्रेण रियाप्लाई करना है फ्रम 12 प्रम तो 4 प्रम नेक्स्ट इसे आइस के अराउंड यूस नहीं करना है इसके साथ मुंश्याराइजर अपलाई करना बहु क्योंकि इसके सच कोई साइफिक्स नहीं है अगर लॉंटर्म यूस किया जाए बट यह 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 इसलिए लाइफ लॉंग भी यूस नहीं का सकते है दिमलान क्रीम का रिजल्ट वैरी करता है प्रॉम पर्संट तो पर्संट इसमें इसमें आप इसे अंडिराम में यूज्स का सकती है वर पी यह थोड़ी पतली होती है एड यह को इरीटेट का सकता है आप under eyes pigmentation and dark circles के लिए under eyes products यूज कर सकते हैं जिसमें retinol, kojic acid and vitamin K जासे ingredients हो आप को उसके साथ में retinol, vitamin C and copper peptide वाले products अब इसके साथ में halodonic acid, 5% niacinamide and alpha arbutin वाले products यूज कर सकते हैं अगर आपको डिमलान क्रीम से रिलेति कोई भी क्वेरी से यूज कर आपको मेरी कोशिश यही रहती है कि में सारे लोगो को रिप्लाइ करूँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगा हो, दो लाइक, शेर और सब्सक्राइब to my channel and turn on the notifications so you never miss out any of my videos thanks for watching, see you next time